नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का study for life YouTube channel में। MODEL आंसर की सीरीज में एक और टॉपिक है जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन। अपशिष्ट प्रबंधन पर मैं ऑलरेडी एक MODEL आंसर आपको दे चुकी हूँ। आज हम कोविड महामारी के दौरान जैव चिकित्सा के अपशिष्ट प्रबंधन पर बात करेंगे। आप वीडियो को पूरा देखिएगा, ये आपको बहुत लाभ देगा और यूपी पीसीएस या बिहार पीसीएस या आईएएस जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं आप लोग, सभी में लाभदायक है। निबंध निबंध के लिए भी इसके पॉइंट बहुत लाभदायक होंगे। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। वीडियो भी लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए बात करते हैं कोविड महामारी के दौरान जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन। महामारी की दूसरी लहर ने भारत के समक्ष कई चुनौतियों को प्रस्तुत किया है, जबकि देश में पहले से ही स्वास्थ्य, अर्थव्यवस्था और पर्यावरण को लेकर कई मोर्चों पर चुनौतियाँ विद्यमान हैं। ऐसा ही प्रभाव कोविड के प्रकोप ने पर्यावरण पर डाला है। वह है जैव चिकित्सा अपशिष्ट की मात्रा में तेजी से वृद्धि होना। इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं? एक चुनौती के रूप में कोविड जैव चिकित्सा अपशिष्ट से विभिन्न स्वास्थ्य और पर्यावरणीय समस्याएँ उत्पन्न होती हैं तथा यह एक व्यापक चुनौती है जो इस महामारी के समय हमारे समक्ष उत्पन्न हुई है। यद्यपि चिकित्सा अपशिष्ट को अत्यधिक सावधानी से संभालने और सुरक्षित रूप से निपटान करने हेतु दिशा निर्देश हैं, महामारी के कारण जैव चिकित्सा अपशिष्ट की मात्रा में तेजी से हुई वृद्धि ने इस कार्य को अत्यधिक चुनौतीपूर्ण बना दिया है। सीपीसीबी के अनुसार डेटा, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के अनुसार अनुमान के अनुसार मई 2021 के दौरान कोविड 19 से संबंधित जैव चिकित्सा अपशिष्ट उत्पादन की औसत मात्रा लगभग 203 टन प्रतिदिन है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट का अधिकतम उत्पादन लगभग 250 टन प्रतिदिन था। वर्ष 2020 में पहली बार जैव चिकित्सा अपशिष्ट का अधिकतम उत्पादन 180 से 220 टन प्रतिदिन था। इस 250 टन अपशिष्ट में केवल कोविड से संबंधित कचरा शामिल है। भारत द्वारा प्रतिदिन उत्पन्न किए जाने वाले अधिकतम अपशिष्ट की कुल मात्रा 1000 टन है, जिसमें सिर्फ 25 फीसदी कोविड से उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट की मात्रा शामिल है।
जैव चिकित्सा अपशिष्ट। जैव चिकित्सा अपशिष्ट को मानव और पशुओं के उपचार के दौरान उत्पन्न शारीरिक अपशिष्ट जैसे सुई, सिरिंज तथा स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं में उपयोग की जाने वाली अन्य सामग्रियों के रूप में परिभाषित किया जाता है। कोविड नाइन्टीन से संबंधित जैव चिकित्सा अपशिष्ट, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, दस्ताने, face mask, head cover, plastic cover all, syringe और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं तथा रोगियों द्वारा उपयोग किए जाने वाले चिकित्सा उपकरण इत्यादि। खतरनाक अपशिष्ट। जैव चिकित्सा अपशिष्ट जैविक और रासायनिक दोनों ही प्रकार से खतरनाक अपशिष्ट होता है, जो जैविक एवं सूक्ष्म जीवों से संदूषित या दूषित होता है। इसमें विभिन्न प्रकार के रोगों को फैलाने की क्षमता होती है। कोविड के से संबंधित जैव चिकित्सा अपशिष्ट में विभिन्न प्रकार की दवाएँ भी शामिल हैं, जो जहरीली प्रकृति की होती हैं। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन हेतु प्रावधान। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 को अधिसूचित किया गया है। इसके साथ ही जैव चिकित्सा अपशिष्ट के प्रबंधन हेतु common biomedical waste treatment facility नामक एक अन्य सुविधा भी है। यह एक ऐसा सेटअप है जिसमें सदस्यों की स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं से उत्पन्न जैव चिकित्सा अपशिष्ट के मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभावों को कम करने हेतु आवश्यक उपचार प्रदान किया जाता है। उपचारित उपचारित पुनर्चक्रण योग्य अपशिष्ट को अंततः सुरक्षित लैंडफिल या पुनर्चक्रण हेतु निपटान के लिए भेजा जाता है। कचरे के प्रबंधन हेतु भारत में लगभग 200 सुविधाएँ हैं। भारत ने खतरनाक कचरे और उनके निपटान हेतु सीमा पारी आवागमन को रोकने हेतु बेसल कन्वेंशन की भी पुष्टि की है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016। वर्ष उन्नीस में जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन नियम को लागू किया गया था और तब से इसमें कई बार संशोधन हो चुके हैं। नियमों में यह प्रावधान है कि जैव चिकित्सा अपशिष्ट को ठीक से एकत्र, उपचारित और निपटाया जाएगा। नियम के अनुसार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और प्रदूषण नियंत्रण समितियों से एकत्र किए गए सभी डाटा को केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को और अंत में इसे M O E F C C में जमा करना होगा। वर्ष 2016 में नवीनतम प्रमुख संशोधन किया गया था।
वर्ष 2018 और वर्ष 2019 में कुछ और भी संशोधन किए गए, जिनमें कंटेनरों की कलर कोडिंग भी शामिल थी। इस नियम का उद्देश्य देश भर में स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं से प्रतिदिन उत्पन्न होने वाले जैव चिकित्सा अपशिष्ट का उचित प्रबंधन करना है। वर्ष 2016 में नियमों में संशोधन के तहत टीकाकरण शिविर, रक्तदान शिविर, सर्जिकल शिविर या किसी अन्य स्वास्थ्य गतिविधि को शामिल करने हेतु पूर्व नियमों के दायरे का विस्तार किया गया है। नियम विश्व स्वास्थ्य संगठन या राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन द्वारा निर्धारित किए गए तरीकों से अपशिष्ट उत्पन्न होने वाले स्थान पर ही कीटाणु शोधन या स्ट्राइल स्ट्रलाइजेशन के माध्यम से प्रयोगशाला अपशिष्ट, सूक्ष्म जीव अपशिष्ट, रक्त के नमूने और रक्त बैग आदि को उपचारित किया जाता है। कचरे के पृथक्करण में सुधार हेतु जैव चिकित्सा अपशिष्ट को पूर्व वर्गीकृत दस श्रेणियों के अलावा चार अन्य श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। प्रदूषण में प्रदूषकों के उत्सर्जन को कम करने के उद्देश्य से नियमों को लागू करने हेतु अधिक कड़े मानकों को निर्धारित किया गया है। बेसल कन्वेंशन 22 मार्च उन्नीस सौ नवासी का प्लेनिपोटेंटियरीज का सम्मेलन जो बेसेल बेसल स्विट्जरलैंड में आयोजित हुआ था, के अंतर्गत देशों के मध्य खतरनाक कचरे के आदान प्रदान को रोकना और इसके निराकरण के के प्रयास करना था। इसे बेसल कन्वेंशन के रूप में जाना जाता है और यह उन्नीस सौ बानवे में लागू हुई। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका लक्ष्य विभिन्न देशों के मध्य खतरनाक कचरे के आदान प्रदान को रोकना है। इसका मुख्य फोकस केंद्र बिंदु विकसित देशों और विकासशील देशों के मध्य खतरनाक कचरे के आयात निर्यात को बाधित करना है। यह संधि देशों के मध्य आपसी सहयोग एवं बेसल अभिसमय के निर्देशों के क्रियान्वयन संबंधी जानकारियों को साझा करने का भी आदेश देती है। भारत बेसल कन्वेंशन का सदस्य है। जून उन्नीस सौ बानवे में भारत कन्वेंशन की पुष्टि की तथा 22 सितंबर उन्नीस सौ बानवे से लागू किया। हालाँकि भारत द्वारा बेसल बैन संशोधन की पुष्टि नहीं की गई है।
वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में बेसल कन्वेंशन में पार्टियों द्वारा बेसल बैन संशोधन को अपनाया गया, जो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के उनतीस सबसे अमीर देशों से गैर आर्थिक सहयोग और विकास संगठन देशों को इलेक्ट्रॉनिक अपशिष्ट तथा पुराने पानी के जहाज़ों सहित खतरनाक अपशिष्ट के सभी प्रकार के निर्यात को प्रतिबंधित करता है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन की चुनौतियाँ। घरों से उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट की बड़ी मात्रा। कोविड से संबंधित जैव चिकित्सा अपशिष्ट न केवल अस्पतालों में बल्कि घरों में भी उत्पन्न होता है। केवल 20 प्रतिशत रोगियों को अस्पताल जाना पड़ा। कोविड के 80 प्रतिशत रोगी घर पर ठीक हो रहे या ठीक हो गए हैं। जहाँ रोगियों का सही इलाज नहीं किया जा सकता, उन स्थानों पर जैव चिकित्सा अपशिष्ट उत्पन्न होता है। घरों से उत्पन्न होने वाले जैव चिकित्सा अपशिष्ट के प्रबंधन की समुचित व्यवस्था नहीं है। इसे नगर निगम के सामान्य कचरे में ही डाला जाता है। स्थानीय अस्पतालों के साथ मुद्दे। हालाँकि भारत में अपशिष्ट एक बड़ी मात्रा के प्रबंधन की सुविधा है, परंतु इस अपशिष्ट की बड़ी मात्रा घरों और प्रांतीय एवं स्थानीय स्तर के अस्पतालों से निकलती है, जिससे अपशिष्ट कचरे का प्रबंधन सही तरीके से नहीं हो रहा है। इन स्थानीय अस्पतालों में बुनियादी ढांचे और अन्य अद्यतन सुविधाओं का अभाव पाया जाता है, अतः इनमें उचित जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन सुविधाएँ नहीं हैं। म्यूनिसिपल नगरपालिका कर्मचारियों का जोखिम। चूँकि घर पर बड़ी मात्रा में कोविड कचरा उत्पन्न हो रहा है, जो अग्रिम पंक्ति में म्यूनिसिपल कर्मचारियों के लिए खतरा बना हुआ है। डाटा से पता चलता है कि महामारी के मध्य कर्मचारी भी बड़े पैमाने पर प्रभावित हुए हैं। उनमें उनमें से बहुतों की मृत्यु भी हुई है। इन लोगों में यह वायरस श्वसन लेने के दौरान निकलने वाली बूंदों, एरोसोल एरोसोल या किसी संक्रमित सतह को छूने से संचरित हुआ होगा। हालाँकि जैव चिकित्सा अपशिष्ट के खराब प्रबंधन पर कम ध्यान दिया जाता है। बड़ी संख्या में लोग, विशेष रूप से म्यूनिसिपल कर्मचारी, खुले में फेंके गए कचरे के संकर संपर्क में आने से संक्रमित हो रहे हैं। जागरूकता की कमी। लोगों को यह भी पता नहीं है कि स्रोत पर ही कचरे को किस प्रकार से अलग किया जाना चाहिए और यह एक बड़ी चिंता का विषय है। अपशिष्ट प्रबंधन नियमों के साथ समस्या। जैव अपशिष्ट के निपटान से संबंधित कानूनी प्रावधान केवल अस्पतालों से ही संबंधित हैं। प्रावधान इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं देते कि इस तरह के अपशिष्ट को घर पर या अस्पतालों के अलावा किसी अन्य स्थान पर कैसे प्रतिबंधित किया जाए। C B W T F का असमान वितरण। देश में लगभग 200 सामान्य जैव चिकित्सा अपशिष्ट उपचार सुविधाएँ उपलब्ध हैं, लेकिन वे केवल कुछ शहरों, जिलों जैसे मुंबई, दिल्ली में स्थित हैं। हालाँकि देश के दूर दराज के इलाकों में इलाज की ऐसी कोई सुविधा उपलब्ध नहीं है। महाराष्ट्र में ऐसी सुविधाओं की संख्या सबसे अधिक उनतीस, उसके बाद कर्नाटक छब्बीस और गुजरात बीस का स्थान है। केरल जिसने दैनिक उत्पादन की उच्चतम दर देखी है, वहाँ केवल एक ही C B W T F उपलब्ध है। सटीक डाटा की कमी। महामारी की पहली लहर के दौरान सी सी पी सी बी द्वारा तीव्रता के साथ जैव चिकित्सा अपशिष्ट उत्पादन पर डेटा एकत्र करने हेतु स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए गए तथा एक मोबाइल ऐप विकसित किया गया। लेकिन दूसरी लहर का असर इतना बुरा या खराब रहा है कि अस्पतालों द्वारा अपना कोई भी डाटा अपलोड नहीं किया जा रहा है। साथ ही इस तथ्य को भी ध्यान में रखना चाहिए कि दूसरी लहर ने भारत को बुरी तरह से प्रभावित किया है। कोविड से संबंधित उत्पन्न होने वाले जैव चिकित्सा अपशिष्ट 250 टन, शायद लगभग 500 टन से बहुत अधिक होना चाहिए था, क्योंकि पहली लहर में दैनिक जैव चिकित्सा अपशिष्ट उत्पादन प्रतिदिन 200 टन था। आगे की राय, अपशिष्ट का विवेकपूर्ण प्रबंधन। आप लोग आगे की राय वगैरह हेडिंग मत डालिएगा। जैव चिकित्सा अपशिष्ट से पर्यावरण दूषित होने के मुख्य रूप से पानी के प्रदूषित होने से बीमारी फैलने की संभावना बहुत अधिक होती है। उत्पन्न जैव चिकित्सा अपशिष्ट को एकत्र कर ठीक से उपचारित किया जाना चाहिए तथा इसे जल निकायों तक पहुँचने से रोकना चाहिए, क्योंकि जल निकायों तक पहुँचने पर इसे संभालने की बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न होगी। उत्पन्न जैव चिकित्सा अपशिष्ट को या तो भस्म कर दिया जाना चाहिए या फिर इसे गैसीकृत किया जाना चाहिए। उत्पन्न जैव चिकित्सा अपशिष्ट के प्रबंधन के साथ साथ पर्यावरण का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। अपशिष्ट का प्रबंधन इतने विवेकपूर्ण तरीके से किया जाना चाहिए, इससे यह जलवायु परिवर्तन को प्रतिकूल रूप से प्रभावित ना करे, किसी अन्य नुकसान को बढ़ावा न दे। राज्य एजेंसियों की भूमिका। उच्च अधिकारियों को डेटा प्रदान करने हेतु जिम्मेदार राज्य एजेंसियों को यह सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभानी होगी कि डाटा छूट ना जाए और सीपीसीबी को कोई गलत डाटा अग्रेषित ना हो। लोगों के मध्य जागरूकता। अपशिष्ट का पृथक्करण और प्रबंधन राज्य एजेंसियों द्वारा कलर कोडिंग से किया जाता है, जैसे लाल रंग कंटेनर का अर्थ है कि जैव चिकित्सा अपशिष्ट अत्यधिक खतरनाक है। इसलिए लोगों को भी इन कलर कोडिंग के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक रंग या कलर जैव चिकित्सा अपशिष्ट के खतरे के स्तर का प्रतिनिधित्व करता है। अगर लोगों के मध्य इस प्रकार की बुनियादी चीज़ों के बारे में जानकारी होगी तो वो खुद को ऐसे खतरनाक अपशिष्टों से दूर रखने के बारे में ज़्यादा सतर्क होंगे।
लोगों को यह भी समझना चाहिए कि वे भले ही संक्रमित नहीं हैं, फिर भी उन्हें अपने मास्क और दस्ताने उसी नगर पालिका के डिब्बे में नहीं डालने चाहिए जो उनके पास हैं। कचरे का पृथक्करण बेहद ज़रूरी है। लोगों को संक्रमण को नियंत्रित करने हेतु न केवल डब्ल्यू एच ओ बल्कि अन्य विभिन्न स्वास्थ्य एजेंसियों द्वारा जारी S O P P S का भी पालन करना होगा। घर पर अपशिष्ट प्रबंधन हेतु S O P S O P S C P C B द्वारा ग्रामीण और शहरी समुदायों हेतु घर पर ही जैव चिकित्सा अपशिष्ट के प्रबंधन हेतु एस ओ पी एस की स्थापना व्यवस्था की गई है। जबकि शहरी क्षेत्रों में जैव चिकित्सा अपशिष्ट को जलाना एक विकल्प नहीं है, क्योंकि शहरी क्षेत्रों में प्रदूषण का स्तर पहले से ही अधिक है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट को गड्ढों में जलाना ग्रामीण क्षेत्रों में कचरों के प्रबंधन का एक संभावित तरीका हो सकता है। निष्कर्ष देखते हैं। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन का अंतिम लक्ष्य इस कचरे से होने वाले पर्यावरण, पर्यावरणीय क्षति को कम करना है। स्वस्थ जीवन के लिए एक स्वस्थ वातावरण आवश्यक है। जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन अधिनियम 2016 के प्रावधानों के अनुसार कोविड से संबंधित जैव चिकित्सा अपशिष्ट का वैज्ञानिक तरीके से निस्तारण किया जाना चाहिए। जागरूकता अभियान समय की ज़रूरत है। इसके माध्यम से ही हम उन सभी चुनौतियों का सामना कर सकते हैं जो महामारी के ने हमारे समक्ष प्रस्तुत की हैं। सरकार इस अपशिष्ट को घरों या किसी अन्य स्थान पर प्रतिबंधित करने हेतु आम लोगों के साथ साथ नगर पालिका कर्मचारियों के लिए एस ओ पी एस को पेश करेगी ताकि नुकसान से बचा जा सके। तो ये आपका MODEL आंसर था, इस पर आप विचार कीजिएगा, देखिएगा। धन्यवाद।